यूटिब गोई में आप सबका स्वागत है हेलो दोस्तों आज हम देखेंगे कि बिना यूटिव वीडियो बनाए भी हम किस तरह से अर्ण कर सकते हैं मतलब किसी और की वीडियो से किस तरह से अर्ण कर सकते हैं यूटिव वीडियो को हम लोड डॉलोड करेंगे और उसको अर्ण करेंगे और बिना कोई कॉपिराइट इशू के दूसरों के वीडियो से भी अर्ण करना ये भी पॉसिबल है शुरू करने से पहले मैं आप सब को बता दूँ कि अगर आपने हमारे यूटिव गुरू चैनल सब्सक्राइब ना किया हुआ हो तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लें क्योंकि हम इस पे हमेशा मोबाल कम्पिटर टेक्नलोजी और मनी मेकिंग के ऊपर वीडियो लाते रहते हैं शायद आपको इसका कोई फाइदा हो सके और सब्सक्राइब के साइड में एक बेल सा आइकन होगा उसको भी आप प्रेस कर लें क्योंकि अगर फ्यूचर में हम कोई वीडियो बनाएंगे तो उसका अर्ली नोटिविकेशन आपको पहुंच जाएगा तो चलो शुरू करते हैं मैंने अलरी यहां पे एक सर्च कर र है किर्केट बेस्ट केचेश यहां पर आप देख सकते हैं बेस्ट केचेश अब इन किसी भी वीडियो को हम लोग डाइरेक्ट अगर यहां से आ डाउंलॉड करेंगे और हम आप लोड करेंगे हमारे वीडियो में तो शायद हमें copyright issue आ सकता है और हमें उसका claim पढ़ सकता है कुछ problems हो सकती है लेकिन इसमें एक option है आप यहाँ पर देख सकता है filters हम filters पर click करेंगे filters पर click करेंगे फिर यहाँ पर देख सकते है creative comments अगर हम इस पर click करेंगे तो यह सारी के सारी वीडियो आप देख रहे हैं creative comments आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आ चुका है किस तरह से अब for example मैं यह वाली वीडियो open कर देता हूं ओके मैं इसको stop कर देता हूं ओके अब हम इसके description में जाएंगे और सीधे जब हम नीचे जले जाएंगे इसके license में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसको reuse allowed यहाँ पर इन bracket में लिखा हुआ है इन सारी की सारी वीडियो को जितने भी creative comments में आती हैं उनको सबको reuse allowed यहाँ पर bracket में होता है तो हम इसको use कर सकते हैं हमें सिर्फ इसको download करना होता है और इसको फिर से upload कर लें तो कोई problem नहीं होती लेकिन for example कुछ videos होते हैं जैसे कि मैं कोई एक video open करके देख लेता हूँ जैसे कि यह वाली video अब यहाँ पर देख सकते हैं license में वहाँ पर in bracket में reuse allowed था लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है standard YouTube license मतलब यह वाली video अगर आप यूज करोगे तो आपको 110% sure copyright issue जरूर आएगा लेकिन उस video पर जो के मैंने पहले show किया हुआ था उस video पर यहाँ पर नीचे देखोगे description में तो वहाँ पर लिखा हुआ है reuse allowed तो इसे हम फिर से use कर सकते हैं तो अगर आपको इसको किस तरह से download करना है मैंने already एक website के उपर वीडियो बनाया हुआ है जहां से हम लोग easily कोई भी फाइल डाउनलोड कर सकते हैं Facebook फाइल Facebook की वीडियो या फिर YouTube की हो डेली मोशन की हो कहीं सारी वीडियो उसमें आसानी से download कर सकते हैं मैं अपने description में उस site का link और वो वीडियो यूट्यूब वीडियो नीचे description में शो कर दूँगा आप उसको check कर लें और इसके आलवा भी अगर आप यहाँ पर अगर यह वाली व YouTube.com उसके बाद में जो कुछ भी हो channel का URL है अब सिर्फ आपने क्या करना है YouTube के पहले double S type कर देना है double S अगर YouTube के पहले www.www.s डालना है फिर YouTube.com फिर वाकी का जो कुछ भी हो URL continue हो जाएगा और फिर आपने enter कर देना है एंटर करते ही एक दूसरी वाली फाइल ओपन होगी आप देख सकते हैं यह सीधे एक फाइल ओपन हो गई अब यह रीड कर रहा है उस वीडियो को जैसे यह रीड कर लेगा उस वीडियो को यहाँ पर आप उस वीडियो का थमनेल देख सकते हैं देखो यह वीडियो का थमन करना है उस साइट पर आप क्लिक करें और डाउनलोड कर दें तो सीधे सिट यहां पर डाउनलोड हो जाएगा या फिर इससे भी बहतर जो कि मैंने आपको बता दिया कि आप वहां से कोई भी फाइल डाउनलोड कर सकते हैं यू फेस्बुक गूगल प्लस या फिर कोई भी फा सब्सक्राइब करें शेयर करें और कमेंट्स भी जरूर बेजें थैंक यू पर वाचिंग थैंक यू बाबाई